स्वागत है आपका तंदुरुस्त जीवन चैनल पर। आज बात करेंगे प्री एक्लेम्पसिया की, जो केवल प्रेगनेंसी के दौरान होती है। इसके क्या लक्षण और कारण हैं और आप इससे कैसे बच सकती हैं, आज की वीडियो में इसी के बारे में बात करेंगे। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। दोस्तों, आम तौर पर महिलाओं को प्री एक्लेम्पसिया के बारे में पता ही नहीं चलता और डॉक्टरी जांच के बाद ही इस समस्या के बारे जानकारी मिलती है, लेकिन आपको इसके लक्षणों के बारे में पता होना चाहिए। तो बात करते हैं प्री एक्लेम्पसिया के लक्षणों की। दोस्तों, प्रेगनेंसी के दौरान हाई ब्लड प्रेशर होना और यूरिन में प्रोटीन की मौजूदगी होना प्री एक्लेम्पसिया के मुख्य लक्षणों में से एक है। इसके कुछ और लक्षण हैं, जैसे कि अचानक शरीर के विभिन्न हिस्सों जैसे कि चेहरे, हाथों व पैरों, टखनों और टांगों में बहुत ज़्यादा सूजन आना, तेज़ सिरदर्द होना, धुंधला दिखाई देना, बहुत ज़्यादा एसिडिटी व सीने में जलन होना, पेशाब करने में दिक्कत आना यानी कि यूरिन की मात्रा में कमी आना, ज़्यादा उल्टी व मतली होना, पेट के ऊपरी हिस्से यानी कि पसलियों के नीचे तेज़ दर्द होना, सांस लेने में तकलीफ होना, ब्लड में प्लेटलेट्स कम होना और अचानक वज़न बढ़ना इसके अन्य लक्षण हैं। तो प्रेगनेंसी के दौरान अगर आपको कभी भी ये लक्षण दिखते हैं तो तुरंत अपने डॉक्टर से संपर्क करें और ऐसे में जांच करवानी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि प्री एक्लेम्पसिया के कारण प्रेगनेंसी में बहुत सी दिक्कतें पैदा हो सकती हैं और इससे गर्भ में पल रहे शिशु को नुकसान भी पहुंच सकता है। दोस्तों, प्री एक्लेम्पसिया के कारण गर्भस्थ शिशु का विकास प्रभावित हो सकता है, प्री मैच्योर डिलीवरी हो सकती है और डिलीवरी के समय प्री एक्लेम्पसिया से पीड़ित गर्भवती महिला के बच्चे को आगे भी coronary artery disease, high blood pressure और शुगर जैसी दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। प्री एक्लेम्पसिया के कारण डॉक्टरों को समय से पहले सिजेरियन डिलीवरी करनी पड़ सकती है, प्लेजेंटा में समस्या आ सकती है यानी कि गर्भाशय में भारी ब्लीडिंग हो सकती है, ब्लड प्रेशर के ज़्यादा बढ़ने से ब्रेन हेमरेज हो सकता है, फेफड़ों में पानी भर सकता है, किडनी और लीवर फेलियर हो सकता है। यानी कि अगर प्री एक्लेम्पसिया का समय पर उपचार ना किया जाए तो यह माँ और गर्भस्थ शिशु के लिए जानलेवा हो सकता है। दोस्तों, पिछली प्रेगनेंसी के दौरान हाई ब्लड प्रेशर होना, माइग्रेन, डायबिटीज़ या किडनी की प्रॉब्लम होना या फिर प्रेगनेंसी से पहले ही हाई ब्लड प्रेशर होने के कारण प्री एक्लेम्पसिया की दिक्कत हो सकती है। इसके अलावा 20 वर्ष से पहले या 40 वर्ष से अधिक उम्र में प्रेग्नेंट होना, आईवीएफ के ज़रिए गर्भाधारण करना और इसके अलावा प्रेगनेंसी में जो महिलाएं मोटापे से ग्रस्त होती हैं उन्हें प्री एक्लेम्पसिया होने की संभावना ज़्यादा होती है।
दोस्तों, अगर जांच के दौरान प्री एक्लेम्पसिया का पता लग जाता है तो ऐसे में डॉक्टर आपके ब्लड प्रेशर और यूरिन पर नज़र रखेंगी, क्योंकि ब्लड प्रेशर का हाई लेवल और यूरिन में प्रोटीन प्री एक्लेम्पसिया का मुख्य संकेत है। तो ऐसे में आपको अपनी डॉक्टर की सलाह पर चलना है और कुछ बातों का ध्यान रखना है, जैसे कि ब्लड प्रेशर कंट्रोल में रखें, हमेशा बाईं करवट में लेटें, भोजन में नमक का सेवन कम करें, दिन भर में कम से कम आठ गिलास पानी ज़रूर पिएं, ज़्यादा ऑयली और मसाले वाला भोजन ना खाएं, अपने भोजन में कैल्शियम की मात्रा को बढ़ाएं, धूम्रपान से दूर रहें, रोज़ाना हल्की फुल्की एक्सरसाइज और ताज़ी हवा में सैर करें, तनाव ना लें और खुश रहें। दोस्तों, समय समय पर डॉक्टर से जांच करवाएं, ब्लड प्रेशर ज़रूर चेक करवाएं और अगर आपकी डॉक्टर ने ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने के लिए मेडिसिन दी है तो उसे समय पर लें। दोस्तों, प्री एक्लेम्पसिया का समय रहते उपचार ज़रूरी है। इसके किसी भी लक्षण दिखने पर डॉक्टर से संपर्क करें ताकि समय पर उपचार शुरू किया जा सके। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।